हेलो दोस्तों, तो हम आज द्विघात समीकरण में 4.4 एक्सरसाइज करने वाले हैं, ठीक है। ये एक्सरसाइज शुरू करने से पहले आ, हम कुछ basic चीज़ें देखेंगे जो पिछले लेक्चर में हम देख चुके हैं, उनको एक बार हम और देखेंगे, उसके बाद हम एक्सरसाइज शुरू करेंगे। तो देखिए, हम बात कर रहे हैं मूलों की प्रकृति यानी नेचर ऑफ रूट्स के बारे में। और ये जैसे हमारी इक्वेशन क्या होती है, एक जनरल इक्वेशन यानी व्यापक समीकरण a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो ये होता है, ठीक है। इसमें हम बात कर रहे थे b square minus four a c यानी कि विविक्तकर यानी डिस्क्रिमिनेंट के बारे में, ठीक है। हम ये उसमें देखे थे कि अगर d की value b square minus four a c होती है, अगर इसकी मतलब इसकी तीन वैल्यूज आती हैं, या तो ये पॉजिटिव यानी धनात्मक हो सकता है, जिसे हम ग्रेटर देन ज़ीरो भी बोलते हैं, जिसे हम बोल सकते हैं ग्रेटर देन ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ी। दूसरा हम निगेटिव, दूसरा हो सकता है निगेटिव, निगेटिव का मतलब होता है लेस देन ज़ीरो यानी ज़ीरो से छोटा। और तीसरा होता था हमारा ज़ीरो यानी जेड की वैल्यू क्या होती थी, डी की वैल्यू क्या हो सकती है, ज़ीरो। तो इसमें इसके हिसाब से हम ये देखे थे कि अगर धनात्मक आता है तो दो मूल होंगे और वास्तविक होंगे। वास्तविक का मतलब रियल, वास्तविक होंगे, दो मूल होंगे और दोनों वास्तविक होंगे। निगेटिव जब आता था तो यहाँ पे हम बोलते थे कि जो मूल होंगे वो काल्पनिक यानी कि वास्तविक नहीं होंगे, जिसे हम बोलेंगे नॉट रियल यानी कि वास्तविक नहीं होंगे, ठीक है। और जब मूल वास्तविक नहीं होते थे उस टाइम हम कहते थे कि इनके मूल हम ज्ञात नहीं कर सकते। उसी तरीके से हम ज़ीरो आ जाता था तो ज़ीरो आते समय हम बोलते थे कि वास्तविक तो होगा लेकिन दोनों मूल क्या होंगे, बराबर। वास्तविक होगा लेकिन दोनों मूल बराबर होंगे, हम इसकी बात किए थे, ठीक है। और d equals to b square minus four a c जिसे हम डिस्क्रिमिनेंट यानी विविक्तकर बोलते हैं, इसके बारे में। तो चलिए अब शुरू करते हैं इसके बाद 4.4 एक्सरसाइज। हाँ जी, तो अब हम बात करने वाले हैं, तो क्वेश्चन नंबर पहला देखिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या दे रखा है कि निम्न द्विघात समीकरणों के मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए, यदि मूलों का अस्तित्व हो तो उन्हें ज्ञात कीजिए। यहाँ पे ये बोल रहा है कि अगर अस्तित्व में है, अस्तित्व का मतलब वास्तविक है, तो फिर मूलों की प्रक-, तो फिर मूलों को ज्ञात करिए। ठीक है, मूलों की प्रकृति भी बतानी है, तो ये है। तो अब देखिए फर्स्ट में हम बात करेंगे पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन अपने को क्या दे रखा है, दे रखा है कि दो एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस पाँच बराबर ज़ीरो, ये दे रखा है। ठीक है, तो हम सबसे पहले इसके प्रकृ-, इसकी प्रकृति ज्ञात करेंगे, और प्रकृति ज्ञात करने का मतलब कि d equals to b square minus four a c. यहाँ से a की वैल्यू देखी जाए तो दो होगी, b की वैल्यू क्या होगी माइनस तीन, तो b बराबर माइनस तीन, c बराबर क्या आएगा पाँच। अब लिखेंगे d बराबर b square minus four a c, ये लिखेंगे। तो d बराबर b की जगह क्या रखेंगे माइनस तीन, तो माइनस तीन का स्क्वायर माइनस चार गुणे a, a की वैल्यू कितनी है दो, तो दो, c की वैल्यू कितनी है पाँच, तो यहाँ से माइनस तीन का स्क्वायर नौ होगा, माइनस चार दूनी आठ पचे चालीस, जब इसमें से घटाएंगे तो ये बचेगा इकतीस, वो भी माइनस में। तो यहाँ से अपने को ये देखने को मिला कि जो d की वैल्यू आ रही है वो आ रही है निगेटिव, यानी कि लेस देन ज़ीरो ये आ रही है। तो जब ये होता है तो हम बोलते हैं कि जो मूल होंगे वास्तविक नहीं होंगे। इस टाइम मूल क्या होंगे, वास्तविक नहीं होंगे। और जब वास्तविक नहीं होते हैं, जब वास्तविक नहीं होते हैं तो हम उनके मूल ज्ञात नहीं करते हैं। तो ये चीज़ समझ में आ गई कि इस समीकरण के जो मूल होंगे वो वास्तविक नहीं होंगे। ठीक है, तो ये हमारा था फर्स्ट नंबर। अब हम बात करेंगे इसी में सेकेंड नंबर की, सेकेंड पार्ट की। जरा देखिए, सेकेंड अपने को दे रखा है यहाँ पे, ये दे रखा है कि three x square minus four root three x plus four बराबर ज़ीरो, ये दे रखा है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर बात करें तो a की वैल्यू कितनी है तीन, b की value minus four root three है, माइनस फोर रूट थ्री, और c की वैल्यू क्या है चार, ये दे रखी है। ठीक है, तो अब इसके बाद की कहानी क्या है कि अब d, d बराबर b square minus four a c, तो b का स्क्वायर, b की जगह क्या है माइनस फोर रूट थ्री का स्क्वायर माइनस फोर ए की वैल्यू कितनी है तीन और c की वैल्यू चार ये है। ठीक है, अब इसके स्क्वायर की बात करें तो माइनस चार रूट थ्री गुणे माइनस चार रूट तीन, स्क्वायर का मतलब यही होता है ना कि इसी का इसी में गुणा, तो माइनस का माइनस में करेंगे तो प्लस आएगा, चार चौक को सोलह आएगा गुणे रूट तीन का रूट तीन में अगर गुणा करते हैं तो तीन आता है, तो सोलह तिया अड़तालीस प्लस में तो प्लस अड़तालीस, तो इसको जब मल्टीप्लाई करें, इसका स्क्वायर करेंगे तो अड़तालीस आएगा, माइनस चार तिहाई बारह और बारह चौक को अड़तालीस, तो अड़तालीस में से अड़तालीस घटाएंगे तो क्या आएगा, ज़ीरो। तो अब क्या बोलेंगे, यहाँ से हम देख रहे हैं कि d यानी b square minus four A C की वैल्यू जो है, यानी d की वैल्यू वो ज़ीरो आ रही है। ज़ीरो आने का क्या मतलब है कि मूल क्या होंगे, वास्तविक। मूल क्या होंगे, वास्तविक और बराबर। तो जब वास्तविक और बराबर होंगे तो हम जो वैल्यू निकालेंगे तो minus b by two A पहला और दूसरा भी होगा minus b by two A, हम ऐसे लिख सकते हैं। तो x बराबर माइनस बी, बी की वैल्यू क्या है, माइनस फोर रूट थ्री, तो minus four root three by two A, A की वैल्यू कितनी दे रखी है, तीन, तो ये आ गया। अब इसे अगर सॉल्व किया जाए तो माइनस का माइनस में तो प्लस होगा, तो ऊपर बनेगा फोर रूट थ्री अपॉन दो गुणे तीन, तो दो दूनी चार, तो ऊपर आएगा दो गुणे रूट तीन बटे में, ये तीन है ना, तो तीन को हम रूट तीन गुणे रूट तीन लिख सकते हैं। रूट तीन से रूट तीन गायब हो जाएगा, दो बटे में रूट तीन बचेगा, तो दो बटे में रूट तीन बचा। तो इसका एक समीकरण ये होगा, मतलब इसकी वैल्यू कितनी आ गई है, दो बटे में रूट तीन, तो इसकी भी कितनी आ जाएगी, दो बटे में रूट तीन। तो इसके जो दो मूल होंगे वो दोनों मूल ये होंगे। क्लियर है? चलिए तो अभी उसको आप कॉपी करिए, तब तक हम इसे इरेज कर रहे हैं। हाँ जी, चलिए नेक्स्ट देखिए, इसमें नेक्स्ट यानी कि थर्ड, पहले का जो थर्ड नंबर का क्वेश्चन है हम उसकी बात कर रहे हैं। क्वेश्चन दे रखा है कि दो x square minus six x plus तीन बराबर ज़ीरो, दो x square minus six x plus तीन बराबर ज़ीरो, ये दे रखा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से ए की वैल्यू क्या निकल के आएगी, दो, बी की वैल्यू आएगी माइनस छः, सी की वैल्यू आएगी तीन। अरे ए की वैल्यू क्या है, दो, बी की वैल्यू माइनस छः और सी की वैल्यू तीन, ये आ गई है। अब हम निकालेंगे डी, और डी का मतलब b square minus four A C, ये बी की जगह माइनस छः, तो माइनस छः का स्क्वायर माइनस फोर ए, ए की वैल्यू कितनी है दो और सी की वैल्यू तीन, तो सिक्स का स्क्वायर कितना होगा थर्टी सिक्स यानी छत्तीस, और चार दूनी आठ और आठ त्रिके चौबीस, चौबीस, तो ये आ जाएगा बारह, छत्तीस में से चौबीस घटाएंगे तो बारह बचेगा, ठीक है। ये कैसा है, पॉजिटिव, पॉजिटिव का मतलब धनात्मक, और धनात्मक का मतलब कि d की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो आ गई है। और ग्रेटर देन ज़ीरो आने का क्या मतलब है कि जो इसके मूल होंगे वो वास्तविक होंगे। मूल कैसे होंगे? वास्तविक होंगे और दो मूल होंगे। और अब हम जाके निकालेंगे इनके दोनों मूल, ठीक है। और देखिए यहाँ पे जब नंबर छोटा हो, जब नंबर छोटा हो तो हम हमेशा सूत्र लगाने की कोशिश करेंगे। अगर कुछ नहीं बोला है तो, अगर सूत्र लगाएंगे तब भी जल्दी से आंसर निकल के आ जाएगा। आप ध्यान रखिए b square minus four A C की वैल्यू कितनी आई है, बारह। अब आइए यहाँ लिखेंगे x equals to minus b और b की जगह क्या लिखेंगे, माइनस सिक्स, तो minus six plus minus root में b square minus four A C, b square minus four A C की वैल्यू कितनी है, बारह, बारह बटे में दो ए, तो ए की वैल्यू कितनी है, दो, तो रखिए, तो x बराबर आएगा माइनस माइनस प्लस छः प्लस माइनस रूट में बारह, और बारह रूट में बारह है तो बारह को हम क्या लिख सकते हैं, दो गुणे दो गुणे तीन, तो ये तो ये दोनों में से एक बाहर, तो दो रूट तीन बचेगा, ठीक है, इतना आपको आता है। तो इसको हम लिख सकते हैं बारह का वर्गमूल क्या होगा, दो रूट तीन बटे में चार, ये आ गया। तो अब देखिए क्या लेंगे, एक बार पॉजिटिव और एक बार लेंगे निगेटिव, ठीक है। जब पॉजिटिव लेंगे तो x बराबर आएगा सिक्स प्लस दो रूट तीन बटे में चार, और जब निगेटिव अपन लेंगे तो आएगा x बराबर सिक्स माइनस दो रूट तीन बटे में चार, ये आएगा। ऊपर से आप चाहें तो दो कॉमन ले लें, यानी कि दो से सब में डिवाइड कर दीजिए, तो दो से भाग देंगे छः में तो कितनी बार, दो तिहाई छः प्लस दो से इसमें भाग देंगे तो केवल दो तो कट जाएगा, रूट तीन बचेगा, दो से नीचे भी भाग दे दीजिए तो दो दूनी चार, तो ये आ जाएगा इसका एक मूल। और दूसरे मूल की बात करें तो x बराबर आएगा दो से इसमें भी भाग करिए तो दो तिहाई छः माइनस करेंगे तो केवल रूट तीन और चार में भाग देंगे तो दो दूनी चार, ठीक है। तो देखिए अगर हम बात कर रहे हैं इसके दो मूल की तो एक मूल ये होगा और दूसरा मूल ये होगा, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन ख़त्म होता है, इसे आप कॉपी करिए। चलिए तो अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर दो की। दूसरा क्वेश्चन देखिए क्या दे रखा है। क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि निम्न प्रत्येक द्विघात समीकरण में k का ऐसा मान ज्ञात कीजिए कि उसके दो बराबर मूल हों, दो बराबर मूल हों।
अब देखिए यहाँ पर हमसे बात कर रहा है दो बराबर मूल के बारे में, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम देखे थे कि b square minus four A C यानी कि d, जब इसकी वैल्यू जब इसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाती थी तभी समीकरण के दोनों मूल बराबर होते थे, ऐसा हमने देखा था। तो इसी की सहायता से हम ये कहेंगे कि जब b square minus four A C की वैल्यू ज़ीरो हो जाए तभी इसके दोनों मूल आपस में बराबर होंगे, ठीक है। तो अब फर्स्ट देखिए, इसमें दूसरे में फर्स्ट नंबर क्वेश्चन दे रखा है कि दो एक्स स्क्वायर है प्लस के एक्स है प्लस तीन बराबर जीरो। अब इसमें के की हमें वैल्यू ज्ञात करनी है कि के का ऐसा कौन सा मान होगा जिससे कि इसके दोनों मूल बराबर हो जाएंगे। अब यहाँ समझिए, ए की वैल्यू क्या दे रखी है दो, बी की वैल्यू क्या है के और सी की वैल्यू तीन। इसे आप यहाँ पुट करिए, यहाँ पे। तो जब यहाँ पे पुट करेंगे तो बी, बी स्क्वायर यानी के, तो के का स्क्वायर माइनस फोर ए, ए की वैल्यू दो और सी की वैल्यू कितनी है तीन, बराबर क्या लिखेंगे ज़ीरो। तो के स्क्वायर माइनस चार दूनी आठ त्रिके चौबीस, ये बराबर ज़ीरो। तो के बराबर, अब ये माइनस इधर जाएगा तो प्लस के बराबर ये, यानी के स्क्वायर बराबर ये, तो के बराबर रूट चौबीस ये लिखेंगे। चौबीस को क्या लिख सकते हैं, दो गुणे दो गुणे दो, यानी दो दूनी चार दूनी आठ तरीके चौबीस। तो अब इसमें से ये दो तो मिल रहे हैं, यानी कि दो और अंदर क्या बचेगा, अगर ऐसे करें तो अंदर क्या बचेगा छः, तो ये आ गया, ठीक है। तो यानी कि अब हम यहाँ से बोलेंगे कि जो इसके दो मूल होंगे, एक होगा प्लस माइनस दो रूट छः, ये हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार k की वैल्यू आप चाहें तो ले लीजिए, k की वैल्यू प्लस दो रूट छः ले लीजिए या k की वैल्यू माइनस दो रूट छः ले लीजिए, आप दोनों में से कुछ भी ले लीजिए, आपके क्या होंगे मूल, जब आप निकालेंगे तो इनके बाद में मूल क्या होंगे आपस में बराबर होंगे, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो ये हमारा क्वेश्चन है। तो k की वैल्यू निकल गई। इसी तरीके से अब हम बात करेंगे सेकेंड नंबर के क्वेश्चन के। तो इसी का सेकेंड, चलिए इसको पहले हटाते हैं।
हाँ जी, इसी का सेकंड नंबर देखिए क्या दे रखा है। बोल ये रहा है कि जो समीकरण आपको दे रखा है वो है k और सॉरी के एक्स, इसी को एक्स बना, के एक्स फिर ब्रैकेट में x माइनस दो प्लस सिक्स बराबर ज़ीरो। तो सबसे पहले इसे आप द्विघात समीकरण के रूप में बदलिए। कैसे? के एक्स का गुणा x में करेंगे तो आएगा के एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस है माइनस तो माइनस, के एक्स का दो में गुणा करेंगे तो टू के एक्स प्लस सिक्स बराबर ज़ीरो आएगा, ठीक है। यहाँ से अगर ए की बात करें तो ए की वैल्यू क्या है के, बी की बात करें तो बी की वैल्यू माइनस टू के है तो माइनस टू के, और सी की वैल्यू है सिक्स, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे कि b square minus four A C यानी कि डी यानी कि b square minus four A C को रखेंगे ज़ीरो के बराबर। तो बी स्क्वायर यानी कि माइनस दो के का स्क्वायर माइनस फोर ए की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू के, और सी की वैल्यू आप कितनी देख रहे हैं, सी की वैल्यू सिक्स, तो सिक्स बराबर ज़ीरो। टू के का स्क्वायर तो बनेगा फोर के स्क्वायर माइनस चार छः के चौबीस, तो चौबीस के बराबर ज़ीरो ये आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से क्या करिए कि देखिए दोनों में कॉमन क्या दिख रहा है, फोर के, फोर के यहाँ, फोर के यहाँ, क्योंकि चौबीस को हम चार गुणे छः लिख सकते हैं इंटू के, और इसको हम लिख सकते हैं चार के गुणे चार के। अब दोनों में देखिए चार चार के के ये कॉमन आ गया, तो फोर के जब कॉमन लेंगे तो अंदर क्या बचेगा, फोर के माइनस अब सिक्स बचा बराबर ज़ीरो। तो एक बार फोर के बराबर ज़ीरो रखेंगे और एक बार फोर के माइनस सिक्स बराबर रखेंगे ज़ीरो। तो यहाँ से के बराबर आ जाएगा ज़ीरो बटे में चार और ज़ीरो बटे में चार का मतलब ज़ीरो, ठीक है। यहाँ से आप करेंगे तो फोर के बराबर आएगा सिक्स और तो के बराबर आ जाएगा सिक्स बाई फोर, यानी कि दो दूनी चार और दो तिहाई छः, यानी तीन बटे दो, यानी के की वैल्यू क्या होगी तीन बटे दो। ज़ीरो तो हो ही नहीं सकती है, क्योंकि अगर ज़ीरो हो जाएगी तो ये समीकरण बनेगा नहीं। के की वैल्यू ज़ीरो तो ये ज़ीरो, तो ज़ीरो रखोगे तो समीकरण बनेगा नहीं, तो के की वैल्यू आपकी नहीं होगी, लेकिन के की वैल्यू तीन बटे दो होगी, ठीक है। इस तरीके से हमारा दूसरा नंबर का क्वेश्चन ख़त्म होता है, ठीक है। अब इसी के बाद हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड को लेकर।
हाँ जी, जरा आप देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड, देखिए क्या दे रखा है क्वेश्चन में। क्या बोल रहा है कि क्या एक ऐसी आम की बगिया बनाना संभव है जिसकी लंबाई चौड़ाई से दोगुनी हो और उसका क्षेत्रफल 800 मीटर का स्क्वायर हो, यदि है तो उसकी लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करिए। देखिए जब इस तरीके का क्वेश्चन आएगा आपके सामने तो आपको हमेशा डिस्क्रिमिनेंट यानी विविक्तकर की हेल्प लेनी पड़ेगी और उसी के बाद आप ये कंफर्म कर पाएंगे कि इस टाइप का क्वेश्चन पॉसिबल है या नहीं है। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या दे रखा है कि एक आम की बगिया बनानी है जिसकी लंबाई जो है वो चौड़ाई की दोगुनी है, लंबाई चौड़ाई की दोगुनी है। ठीक है, तो ये कुछ आपकी ऐसी है, इस तरीके की एक बगिया है। बोल रहा है कि संभव है कि नहीं है, तो हम मान लेते हैं कि जो चौड़ाई ये है, जो चौड़ाई है वो x है, तो फिर लंबाई क्या हो जाएगी, दो एक्स। तो हम इसमें बोलेंगे कि माना माना बगिया की जो चौड़ाई है वो x है, x metre, तो फिर लंबाई कितनी हो जाएगी, लंबाई हो जाएगी दो एक्स। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में दे रखा है कि जिसकी लंबाई चौड़ाई से दोगुनी हो, हो गया, तो ये दो एक्स आ जाएगा। अब आगे बोल रहा है ये कि इसका जो क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल 800 मीटर का स्क्वायर है। अच्छा, अब ये आयताकार है ना, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। तो हम बोलेंगे कि लंबाई गुणे चौड़ाई, और लंबाई गुणे चौड़ाई यानी कि क्षेत्रफल दे रखा है 800 के बराबर। ये लंबाई कितनी दे रखी है, दो एक्स, तो ये आ गया दो एक्स। चौड़ाई कितनी है, एक्स, तो एक्स बराबर 800 ये लिखेंगे। तो दो एक्स स्क्वायर यानी कि x का x में मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर बराबर 800 ये बना। ठीक है, यहाँ से आप दो, यहाँ से समझिए एक्स स्क्वायर बराबर आप लेंगे, दो से भाग करिए तो 800 बटे में दो कितना आ जाएगा, 400। क्या आ जाएगा, 400। ठीक है, इसके बाद आप क्या करिए कि x बराबर ये एक्स स्क्वायर बराबर चार सौ है ना, तो एक्स बराबर लिखेंगे तो रूट चार सौ बनेगा, ठीक है। और रूट चार सौ का मतलब कि जब इसको करेंगे तो इसको बीस गुणे बीस लिख सकते हैं, तो दो है ना, तो एक बाहर आ जाएगा तो बीस बचेगा, यानी कि चार सौ का वर्गमूल क्या होगा, बीस। तो ये लिखेंगे प्लस माइनस बीस, ठीक है, ये लिखेंगे। तो अब देखिए एक बार जब पॉजिटिव यानी कि प्लस लेंगे, एक बार पॉजिटिव ले लें और एक बार निगेटिव, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी बीस, और x की वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस बीस। माइनस बीस संभव नहीं है, माइनस बीस संभव नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये बात हो रही है कि लंबाई और चौड़ाई कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकती, ठीक है। तो हम ये बोलेंगे कि जो, अच्छा ये क्वेश्चन पॉसिबल है कि नहीं है, तो हम कहेंगे कि ये पॉसिबल है, ये पॉसिबल है। आप दूसरे तरीके से भी इसको कर सकते हैं। हम फिर से जाएंगे वापस कि ये पॉसिबिलिटी दिखाने कि ये पॉसिबल है या नहीं है, अभी उसको देखते हैं। पहले चौड़ाई देखिए, चौड़ाई कितनी है, बीस आ गई। यहाँ से लंबाई की बात करें तो दो गुणे बीस यानी आ गया चालीस मीटर, तो ये लंबाई और चौड़ाई हो जाएगा, ठीक है। अब आते हैं अपने शुरुआत वाले क्वेश्चन में कि वो हमसे ये बोल रहा था कि इस तरीके का क्वेश्चन पॉसिबल है कि नहीं है। तो देखिए यहाँ पे ये आपको एक्स स्क्वायर बराबर चार सौ दिख रहा है, तो इसको आप क्या करिए, समीकरण बनाइए। तो एक्स स्क्वायर माइनस चार सौ बराबर जीरो आप इस तरीके से बनाइए, ये हो गया। अब हमें ज्ञात करना है कि ये पॉसिबल है कि नहीं है, तो इसके लिए b square minus four a c देखना पड़ेगा। यहाँ से अगर हम ए की बात करें तो ए की वैल्यू क्या आएगी, वन, बी की वैल्यू क्या है, ज़ीरो, क्योंकि इसकी तुलना करेंगे a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो से। तो एक्स स्क्वायर है यानी कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कितना है, एक, बी एक्स, क्या इसमें बी एक्स है, नहीं है, यानी कि बी की वैल्यू क्या रही होगी, ज़ीरो। सी है, सी की वैल्यू कितनी है, माइनस चार सौ, तो सी बराबर आ गया, सी बराबर माइनस चार सौ, ये आ गया। अब हम निकालेंगे b square minus four a c, b की वैल्यू कितनी है, तो b की वैल्यू ज़ीरो है। अच्छा हम d बराबर देख रहे हैं, d बराबर b की वैल्यू ज़ीरो तो ज़ीरो का स्क्वायर माइनस फोर ए की वैल्यू कितनी है, फोर ए, ए की वैल्यू वन है और c की वैल्यू कितनी है, माइनस चार सौ, तो रखेंगे माइनस चार सौ। अब देखिए यहाँ से d बराबर ज़ीरो का square zero minus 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 क्या हो जाएगा, प्लस चार चौक को सोलह सौ, तो d की वैल्यू क्या आ गई, सोलह सौ, और सोलह सौ क्या है, पॉजिटिव। और जब पॉजिटिव है तो हम कहेंगे कि इसके मूल जो हैं वो वास्तविक होंगे, और जैसे ही मूल वास्तविक होंगे तो हम ये बोलेंगे कि जो आम की बगिया बन रही थी वो बनना संभव है।
ठीक है, तो ये कॉपी कर लीजिए और इसके आगे हम क्वेश्चन फिर देखते हैं। हाँ जी, इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर चार की बात करेंगे। हम्म क्वेश्चन नंबर चार। हाँ जी, चलिए आगे की कहानी देखी जाए। तो हम बात कर रहे हैं अब क्वेश्चन नंबर चार की। क्वेश्चन नंबर चार में क्या बोला है कि क्या निम्न स्थिति संभव है, यदि है तो उनकी वर्तमान आयु ज्ञात करिए। ठीक है, बोल रहा है कि इसमें दो मित्रों की आयु का योग 20 वर्ष है, चार वर्ष पूर्व उनकी आयु का गुणनफल 48 था। तो यहाँ पे बोल रहा है कि जो दो मित्र हैं उनकी आयु का योग, तो मान लेते हैं कि जो पहला मित्र है उसकी उम्र जो है वो एक्स ईयर है। तो देखो दोनों की मिला के 20 है, तो पहला अगर एक्स हो गया तो दूसरे मित्र की जो आयु होगी वो 20 माइनस एक्स होगा। ये चीज़ समझ पा रहे हैं? जैसे आप ये समझिए कि आपके पास सौ रुपये है, दो लोग हैं, तो एक को अगर बीस रुपये मिला तो दूसरे को अस्सी मिलेगा। कैसे? सौ में से आप बीस घटाएंगे। ठीक है, उसी तरीके से हम बात करें कि एक को एक की उम्र अगर x है तो दूसरे की उम्र होगी बीस माइनस एक्स। ठीक है, चलिए अब कहानी में क्या दे रखा है आगे कि चार वर्ष पूर्व, यानी चार वर्ष पूर्व की बात है, तो चार वर्ष पूर्व दोनों की आयु देखें तो जो पहले मित्र की आयु चार बरिस पहले थी, चार बरिस पहले जो आयु थी वो x माइनस चार होगा। पहले चार बरिस पहले, अगर इस टाइम x है तो इसके चार बरिस पहले कितना होगा, x माइनस चार। तो दूसरे मित्र की जो आयु होगी चार बरिस पहले वो 20 माइनस एक्स माइनस चार होगा। अगर इस टाइम उसकी उम्र 20 माइनस एक्स है तो चार बरिस पहले 20 माइनस एक्स माइनस चार होगा। तो यहाँ से जो आपको देखने को मिलेगा 20 में से चार घटाएंगे तो 16 माइनस एक्स ये बनेगा। तो एक मित्र की आयु ये हो गई और दूसरे मित्र की आयु ये हो गई। आगे क्वेश्चन में हमसे बोल रहा है कि इनकी इनका जो गुणनफल है वो अड़तालीस है, मतलब इसका और इसका गुणनफल अड़तालीस है। तो यहाँ समझिए कि x माइनस चार गुणे सोलह माइनस एक्स, इनका गुणनफल अड़तालीस है, ये है। X का सोलह में गुणा करेंगे तो सोलह एक्स आएगा, ठीक है। X माइनस है ना, तो माइनस और इसके आगे प्लस है तो माइनस होगा। X का x में गुणा करेंगे तो x स्क्वायर आएगा। आगे माइनस है, इसके आगे प्लस है तो माइनस प्लस माइनस, चार का सोलह में करेंगे तो सोलह चौक को चौंसठ, तो सोलह चौक को आएगा चौंसठ, माइनस माइनस प्लस, चार का x में करेंगे तो चार एक्स बराबर अड़तालीस ये आ गया। अब क्या करिए ना, सबको उठा के उस साइड लेके जाइए। कारण क्या है कि ये माइनस में है, लेकिन हम उधर लेके जाएंगे तो ये प्लस में बनेगा और हमें प्लस में बनाना है, तो हम इनको उधर लेके चलते हैं। सबसे पहले इसको माइनस है उधर जाएगा तो प्लस और ये एक्स स्क्वायर बनेगा। चलिए अब आगे देखते हैं। यहाँ पे हम इसको इस साइड लेके जाएंगे तो माइनस वाला प्लस बन जाएगा और ये जो प्लस है ये प्लस है उधर जाएगा तो माइनस और ये प्लस है उधर जाएगा तो माइनस। लेकिन एक काम पहले इसके पहले कर लेते हैं ये कि सोलह एक्स और ये चार एक्स है तो इसको बना देंगे सोलह चार बीस x minus x square minus चौंसठ बराबर अड़तालीस। ये अब सबको उठा के उधर लेके चलते हैं तो माइनस उधर जाएगा तो प्लस बनेगा और ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में, ये प्लस से उधर जाएगा तो माइनस बचेगा, यानी कि बीस एक्स ये बनेगा, माइनस चौंसठ है उधर जाएगा तो प्लस चौंसठ बनेगा और ये पहले से ही प्लस अड़तालीस है और बराबर लिख सकते हैं ज़ीरो, ठीक है। तो अब ये बनेगा एक्स स्क्वायर माइनस बीस एक्स और ये दोनों जब ऐड करेंगे तो आठ चार बारह और छः चार दस और दस एक एक ग्यारह ये बनेगा, ठीक है। अब देखिए इसके बाद क्वेश्चन में क्या बोला है। क्वेश्चन में ये बोला था हमसे कि ये स्थिति संभव है कि नहीं है, संभव है कि नहीं है, इसके लिए हम d निकालेंगे, यानी कि d बराबर लिखेंगे b square minus four A C और यहाँ से b, अच्छा a, हाँ जी देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो जो a की वैल्यू मिलेगी वो कितनी मिलेगी, तो a की वैल्यू वन होगी। अगर b की बात करें तो b की वैल्यू होगी माइनस बीस, तो माइनस बीस, और c की वैल्यू आपकी जाएगी एक सौ बारह, ये हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ से अब d बराबर निकालना है, तो d बराबर b स्क्वायर, तो b स्क्वायर का मतलब माइनस बीस का स्क्वायर माइनस फोर ए सी, तो ए की वैल्यू कितनी है वन और सी की वैल्यू कितनी है एक सौ बारह, ये दे रखा है, ठीक है। यहाँ से जब करेंगे तो d बराबर आएगा 20 का स्क्वायर, तो माइनस बीस का स्क्वायर बनेगा चार सौ, चार सौ माइनस। अब देखिए इसका गुणा करिए, चार दूनी आठ और चार एकम चार और चार एकम चार, तो जब घटाएंगे तो d बराबर आएगा माइनस अड़तालीस, और जब d बराबर माइनस अड़तालीस आ गया मतलब जो विविक्तकर है, डिस्क्रिमिनेंट है, यानी b square minus four A C है, उसकी वैल्यू कैसी आ गई, निगेटिव, उसकी वैल्यू आ गई निगेटिव। निगेटिव आने का मतलब है कि जो मूल होंगे वो वास्तविक नहीं होंगे, और जब मूल वास्तविक नहीं होते हैं तो हम ये बोलते हैं कि इनके हम मूल ज्ञात नहीं कर सकते, तो हम ये बोलेंगे कि ये संभव नहीं है, ये संभव नहीं है, मतलब ये गलत है, ठीक है। चलिए इसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन है, इसमें exercise 4.4 में हम फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन देखेंगे और उसके बाद ये हमारा चैप्टर कंप्लीटली ख़त्म हो जाता है NCERT कवर करते हुए, ठीक है। तो इसके बाद जैसे ही ये चैप्टर हमारा कंप्लीट होता है, हम इसके बाद आ, इसके कुछ क्वेश्चंस आपको अलग से कराएंगे ताकि जो भी डाउट्स हों आपके सारे फिर से क्लियर हो जाएं, ठीक है। तो अच्छा एक चीज़ और है कि इसके बाद का जो टॉपिक है वो हम शुरू करने वाले हैं एपी, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, यानी समांतर श्रेणी, ये करेंगे, ठीक है। चलिए अब पांचवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। पांचवें नंबर का क्वेश्चन क्या दे रखा है जरा समझिए। पांचवें नंबर का क्वेश्चन है कि क्या परिमाप 80 मीटर तथा क्षेत्रफल 400 मीटर स्क्वायर के एक पार्क को बनाना संभव है, यदि है तो उसकी लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करिए, ठीक है। एक कोई पार्क है, ठीक है, मतलब ऐसे ही मान लेते हैं कि ये कोई पार्क है, ये बोल रहा है कि इसका जो परिमाप है, जो इसका परिमाप है अस्सी मीटर, हाँ परिमाप इसका है अस्सी मीटर है, तो हम कहेंगे कि जो परिमाप है वो 80 मीटर है और जो क्षेत्रफल, क्षेत्रफल का मतलब एरिया, और जो एरिया आपका दे रखा है वो 400 मीटर का स्क्वायर है, ये दे रखा है, ठीक है। यहाँ पर बोल रहा है कि पा के एक पार्क को बनाना संभव है। अच्छा लंबाई और चौड़ाई, तो हम इसको मान लेते हैं जैसे ये पार्क है, इस पार्क की जो लंबाई, जो लंबाई है वो एल है और जो चौड़ाई है वो बी है, ऐसा हम मान लेते हैं आयताकार पार्क है, ठीक है। तो अगर हम इसके परिमाप की बात करते हैं तो इस पार्क का परिमाप क्या होगा, तो ये होता है दो लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर, लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर क्या आ जाएगा, अस्सी, ये आ जाएगा। अब ये गुणे में है उधर जाएगा तो भाग हो जाएगा, तो L प्लस बी बराबर अस्सी बटे में दो, यानी ये आ जाएगा आपका चालीस। तो L प्लस बी लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर आ गया चालीस, इसको हम पहला मान लेते हैं, ठीक है। उसके बाद इसके क्षेत्रफल की, क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई, तो लंबाई गुणे चौड़ाई बराबर आपको दे रखा है चार सौ, तो ये आपका है चार सौ, ठीक है। हाँ जी, इसके बाद देखें अगर तो देखिए यहाँ से क्या करिए, लंबाई बराबर क्या 40 माइनस बी कर सकते हैं, तो ये क्या मिल गया कि L की जगह हम 40 माइनस बी रखें तो यहाँ रखेंगे, तो L की जगह हम रखेंगे 40 माइनस बी और ये गुणे b बराबर 400, ये बनेगा। तो अब b से 40 में गुणा करेंगे तो 40b और ये माइनस है तो माइनस बी का b में करेंगे तो b स्क्वायर बराबर 400 ये आएगा। इसके बाद क्या करिए कि सबको उस साइड लेके चलिए, तो ये माइनस है उधर जाएगा तो प्लस यानी बी स्क्वायर, ये प्लस है उस साइड जाएगा तो माइनस चालीस बी और ये प्लस में ही रहेगा तो प्लस आ जाएगा ये आपका चार सौ बराबर क्या आ गया ज़ीरो, ठीक है। तो ये आ गया है। अब ज़रा यहाँ समझिए इसको करेंगे कैसे। तो सबसे पहले तो बताना ये है कि ये संभव है या नहीं है, तो उसके लिए हम जाएंगे डी के पास। तो यहाँ पे देखा जाए तो हम चाहें तो x की जगह, हम आपको जस्ट समझाने की बात कर रहे हैं, आप b की जगह x मान लीजिए, b की जगह आप क्या मान लीजिए, x मान लीजिए। तो x स्क्वायर बनेगा माइनस चालीस, b की जगह x, तो x प्लस चार सौ बराबर ज़ीरो। ये जस्ट आपको समझाने के लिए है। अब बताइए कि इसकी जगह हम ये मान लिए हैं तो a की वैल्यू क्या है वन, यहाँ से इसके आगे वन, b की बात करें तो b बराबर क्या है माइनस चालीस, तो माइनस चालीस, c बराबर आएगा चार सौ ये। तो यहाँ से आप क्या करिए कि b square minus four A C put करिए, तो d बराबर लिखेंगे b square minus four A C, b की जगह आपको पुट करना है तो b की जगह आप क्या पुट करेंगे माइनस चालीस, तो माइनस चालीस का स्क्वायर माइनस फोर, ए की वैल्यू कितनी है वन, सी की वैल्यू कितनी है चार सौ, तो ये आ जाएगा। अच्छा, अगर यहाँ से किया जाए तो माइनस चालीस का स्क्वायर सोलह सौ होगा, माइनस चार चौक को सोलह सौ, आ जाएगा ज़ीरो। अरे सोलह सौ में से सोलह सौ घटाएंगे तो क्या बनेगा, ज़ीरो। तो अब यहाँ से देखिए ज़ीरो आ गया। ज़ीरो आने का मतलब हम ये बोलेंगे कि जो d की वैल्यू ज़ीरो है, ज़ीरो है तो ये पॉजिटिव आप बोलेंगे, ठीक है। मतलब आप ये बोलेंगे पॉजिटिव तो नहीं, आप ये बोलेंगे कि इसके मूल जो होंगे वास्तविक होंगे। जब d की वैल्यू ज़ीरो आती है तो मूल वास्तविक होते हैं। तो इस टाइम मूल वास्तविक होते हैं और मूल बराबर होते हैं। तो जब मूल बराबर होते हैं तो क्या होता था, जब मूल बराबर होता है तो x बराबर आता है minus b by two A और minus b by two A, ये होता है। तो x बराबर माइनस बी, बी की वैल्यू कितनी है माइनस चालीस, तो रखेंगे माइनस चालीस बटे में दो गुणे ए और a की वैल्यू वन है, तो ये तो x बराबर रखेंगे माइनस माइनस प्लस, तो चालीस बटे में दो यानी ये आ गया बीस। तो एक ये आएगा बीस पहला, तो दूसरा भी आएगा बीस, ठीक है। इस हिसाब से हम ये बोलेंगे कि जो अब x की प्लेस पे हम क्या माने थे, इसको हम माने थे b, मतलब b की जगह ये, तो अब बाद में बदल दीजिए, x की जगह b, तो b बराबर कितना आ गया बीस। तो b बराबर बीस आ गया तो l बराबर भी बीस होगा, क्यों, क्योंकि दोनों बराबर हैं। तो यहाँ पर हम ये बोलेंगे, यहाँ पर हम ये बोलेंगे कि हाँ जी, कि जो चौड़ाई होगी वो 20 मीटर होगा और जो लंबाई होगी वो भी आपका 20 मीटर होगा। और इस तरीके से हम ये बोलेंगे कि ये संभव है, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है। हम बोलेंगे कि इस तरीके का पार्क बनाना संभव है, ठीक है। तो इसकी आ, इसी के साथ हमारा ये चैप्टर पूरी तरीके से कंप्लीट होता है। अब हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, ठीक है। तो मिलते हैं बाद में, तो थैंक यू।